आज हम mention user module के बारे में सीखेंगे तो इसमें सबसे पहले हमें script user list डालना पड़ेगा इसके लिए मैंने use script image URL वाला option select किया है आपको यहाँ पर URL list select करना पड़ेगा पर हमारे पास फिलाल के लिए कोई URL list नहीं है तो हमें एक list scrape करना पड़ेगा उसके लिए मैं scraper module में scrape में URL में गई हूँ यहाँ पर हमें username एंटर करना पड़ेगा तो मैं कोई भी random username for example supercar यह मैंने copy किया और मैं paste कर रहे हूँ उदारन के लिए supercar यूज किया है मैंने number of photo मैंने 5 रखा है only id only url आप यूज कर सकते हैं तो मैंने only url यहाँ पर इस्तमाल किया है और मैंने मेरा action process start कर दिया है हमारा process complete भी हो चुका है gram dominator के सायता से तो अब मैं वापस mention users module में जा रही हूँ और अब जबकि हमारे पास scraped url list है तो मैंने वह select कर लिया है यह वह list है तो मैं इस में से कुछ मैंने select कर लिया है उसके बाद मैंने save कर लिया है data इसके बाद मैं user को load करने वाली हूँ multiple user name मैं load करूँगी तो मेरे पास पहले से एक text document ready है जहाँ पर multiple user name है तो इसको मैंने browse करके save कर दिया है अभी enter load user to mention इसका संखिया मैं 5 रख रही हूँ account जिस पे आपको काम करना है वो select करना है और आपका start action submit करना है gram dominator ने script mention user process start कर दिया है अब gram dominator का काम नीचे जो white dialogue box है उस पे देख सकते हैं comment हो गया है URL पे comment जो यहाँ पर दिख रहा है वो आ गया है दूसरा URL पर भी comment आ चुका है प्रजींक, ट्रिस posबाने हैं प्रशना मेंड़िंग गला, कुका है resource app Typically, are the अब ये जो पहला वाला URL था उस पे अलब टाइप का कॉमेंट आया है ब्राउजर में जाके आप देख सकते हैं रिलोड करके ये जो कॉमेंट आपको स्क्रीन पे दिख रहा है ये ग्राम डॉमिनेटर के मदद से अभी हम ने किया है ये वो सेकिंड इमेज है ये वो URL है जो हमने इस्तमाल किया था इसको भी मैं रिलोड करके आपको बता रही हूँ यही वो कॉमेंट है जो आ गया है ग्रैम डॉमिनेटर के नदद से